Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको इस तरह का स्वेटर बनाना बताऊंगी। मैंने स्लीवलेस बनाया है, आप चाहें तो इसे स्लीव का भी बना सकते हैं। और इसको मैंने फ्रंट से ओपन रखा है इस तरह से, ठीक है, क्योंकि ये आप साड़ी पे भी पहन सकते हैं आसानी से। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसके लिए सबसे पहले हम इस तरह से एक नोट लगाएंगे और नोट लगाने के बाद अब हम इसमें अपनी बेसिक चेन बनाएंगे। ये देखिए किस तरह से मैं चेन बनाती हूँ। इस तरह से crosia में धागे को लपेटा और इस तरह से निकाल दिया। इसी तरह से हम इसमें चेन बनाएंगे। हम टोटल 42 चेन बना लेंगे। देखिए मैंने 42 चेन बना ली है। अब इसके बाद हम तीन चेन स्किप करके जो फोर्थ नंबर की हमारी चेन है उसमें हम इस तरह से crosia को डालेंगे और इस तरह से निकाल के डबल crosia की बुनाई कर लेंगे। फिर से देखिए आप, इस तरह से लपेटा मैंने और अगली चेन में डाला मैंने और ऐसे लपेट के वापस लाई और इस तरह से दो दो फंदे करके निकाल दिए। तो ये डबल crosia की बुनाई होती है। तो इसी तरह से डबल crosia की बुनाई करते हुए हर चेन में मैं ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लूँगी। ये देखिए मैंने पूरी लाइन अपनी कंप्लीट कर ली है, इस तरह से दिख रही है ये। अब इसके बाद हम तीन चेन बुनेंगे वापस से और इसको पलट लेंगे। पलटने के बाद हम पहले वाली चेन को छोड़ के सेकंड वाली चेन से अपनी बुनाई स्टार्ट करेंगे, क्योंकि जो हम तीन चेन लेते हैं वो हमारा पहला फंदा हो जाता है, इसलिए हम पहले वाली चेन को स्किप कर देते हैं। तो अब मैं दूसरी लाइन भी सेम इसी तरह से हर चेन में डबल crosia की बुनाई करके कंप्लीट कर लूँगी इस तरह से। ये देखिए दो लाइन मेरी कंप्लीट हो गई है। अब यहाँ पे मैं दूसरा कलर अटैच करूँगी अपना। तो ये मैंने अपना रेड कलर का वुलन ले लिया है और इसको इस तरह से मैंने निकाला, यहाँ से इस धागे को खींचा और इसमें मैंने दो चेन निकाली और अगली चेन से इस तरह से मैंने अपनी डबल crosia की फिर से बुनाई शुरू कर दी। और बहुत ही आसानी से देख लिए मैंने अपना सेकंड वाला कलर इसमें जॉइंट कर दिया है। तो अब ये सेकंड कलर से हम इसमें डबल crosia की बुनाई करते हुए ये लाइन भी कंप्लीट करेंगे और फिर वापस से लेके आएंगे इस लाइन को यहीं पे, दो लाइन हमारी हो जाएंगी। ये देखिए हमने एक लाइन कंप्लीट करी और वापस से दूसरी लाइन कंप्लीट करते हुए लाए तो हम वहीं पे वापस आ गए। यहाँ से फिर वापस से मैं अपना पहला वाला धागा उठाऊंगी इस तरह से और इसको पलट लूँगी और फिर मैं दो चेन बुनूंगी। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि धागा टाइट ना हो, उसे ढीला ही रखें, वरना हमारा स्वेटर खिंचेगा साइड से। फिर से मैं पहली को छोड़ के सेकंड वाली चेन में अपनी डबल crosia की बुनाई करूँगी इस तरह से।
देखिए, और सेम इसी तरीके से मैं ये स्वेटर ऊपर तक बुनती हुई जाऊंगी, ठीक है। ये देखिए इस तरह से ये दिखेगा और ये दो कलर से मैं इस तरह से देखिए मैंने पूरा बुन लिया। ये मैंने टोटल ट्वेंटी थ्री लाइन इसमें बुनी है। ये मेरी ट्वेंटी थ्री नंबर की लाइन है। इसके बाद ये देखिए मैंने एक और सेम तरीके से मैंने दोनों पार्ट बना लिए हैं। ये फ्रंट के दोनों पार्ट हैं, बीच में से हम इसे ओपन रखेंगे तो बीच में हम इसके बॉर्डर बनाएंगे। तो ये फ्रंट के पार्ट हैं दोनों। अब मैं आपको इसमें मुड्डे की छटाई करना यानी कि आर्म होल को हम कैसे छाटते हैं ये बताऊंगी और गले को हम कैसे छाटते हैं ये बताऊंगी। गले यहाँ पे हम वी गला बताएंगे तो इस तरह से हम गले को छाटते हुए जाएंगे, इस तरह से हमारा वी शेप में गला आ जाएगा। मैं आपको बताती हूँ इसको हमें कैसे छाटना है। तो सबसे पहले हम इस तरह से वापस से अपना crosia इसमें डालेंगे, ठीक है। ये ट्वेंटी थ्री नंबर तक मैंने बुनाई कर ली थी, अब ये मेरी ट्वेंटी फोर नंबर की रो चल रही है, ठीक है। तो तीन चेन लेने के बाद मैं इसको पलट के यहाँ तक बुन लूँगी। देखिए ये लास्ट के पांच फंदे मैंने नहीं बुनने हैं, तो यहाँ पे ये मेरे आर्म होल की छटाई हो जाएगी इसमें। तो मैं इसको बुन के दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने बुन लिया ये यहाँ तक, ये वाली लाइन ट्वेंटी फोर नंबर की रॉ को मैंने यहाँ तक बुन लिया। अब ये देखिए मैंने लास्ट वाला फंदा अपना पूरा उतार लिया, ठीक है। ये देखिए अब ये पांच फंदे मेरे रह गए हैं। आप अपने हिसाब से आर्म होल कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो यहाँ से मैंने पांच फंदे नहीं बुने लास्ट में और मैंने अपना दूसरा धागा वापस से उठा लिया। और इस धागे का हमें ध्यान रखना है कि इसको ढीला करके ही लेना है। आर्म होल की शेप में इसे मोड़ के देख लें कि ये ढीला है, बिल्कुल सीधा इसको ना खींच के लें, वरना ये हमारा आर्म होल यहाँ से खींचने लगेगा, ठीक है, इस तरह से। और फिर दो चेन लेके दूसरे वाले धागे को उठाएंगे, दो चेन लेंगे और अपने स्वेटर को पलट लेंगे और फिर से अपनी डबल crosia की बुनाई हम अगली चेन से पहले वाली चेन को स्किप करके सेकंड वाली से इस तरह से डबल crosia की बुनाई हम शुरू कर देंगे। देखिए इस तरह से हर चेन में अब मैं इसी तरह से डबल crosia की बुनाई करूँगी। ये देखिए, और मैं यहाँ से ये बुनते हुए जब मैं इसको गले पे लेके आऊँगी दूसरी साइड, ये देखिए यहाँ तो मैंने आर्म होल की छटाई कर दी, अब मुझे यहाँ पे एक भी फंदा नहीं घटाना, ये सीधा ऐसे ही ऊपर तक जाएगा। जब मैं यहाँ पे लेके आऊँगी तो हर लाइन में मैं एक फंदा छोड़ते हुए चली जाऊँगी लास्ट का, तो हमारा वी शेप में गला आ जाएगा। ये, ये देखिए लास्ट का ये फंदा है, इसको मैं छोड़ दूँगी। देखिए मैं आपको बताती हूँ किस तरह से। यहाँ पे मैं लास्ट में आई बुनाई करते हुए, ये वाली लाइन देखिए मैंने पूरी कंप्लीट कर ली है। यहाँ आर्म होल है हमारा और यहाँ पे गले में दो फंदे रह गए हैं, ये देखिए मेरे, ठीक है, ये दो फंदे रह गए हैं। तो एक फंदे में मैं एक डबल crosia निकाल लेती हूँ और जो लास्ट वाला फंदा है मेरा, इस पे मैं बुनाई नहीं करूँगी, इसको मैं छोड़ दूँगी। और यहीं से तीन चेन लेने के बाद या दो चेन लेने के बाद मैं इसको पलट लूँगी और पहली चेन छोड़ के सेकंड वाली चेन से वापस से हम आर्म होल की तरफ पहुँच जाएँगे बुनाई करते हुए। आर्म होल की तरफ हमें कोई भी फंदा नहीं घटाना है, हम हमें आर्म होल की साइड ऐसे ही पूरा बुनते हुए जाना है। और लेकिन जब हम वापस से गले की साइड लौट के आएँगे तो हमें फिर से ये लास्ट वाला फंदा छोड़ देना है, इसको नहीं बुनना है लास्ट वाले फंदे को, और वापस लौट के आर्म होल की तरफ चले जाना है बुनते। इस तरह से हमारा वी शेप में पूरा गला बन जाएगा। मैं इसको आपको कंप्लीट करके दिखाती हूँ। जब आप हर बार गले की तरफ छोड़ेंगे तो ये देखिए इस तरह से वी शेप में मेरा गला आ गया है। देखिए अगर आपको थोड़ा डीप we में चाहिए तो आप दो दो फंदे छोड़ सकते हैं। मैंने ये थोड़ा हल्का डीप में रखा है तो मैंने एक एक फंदा छोड़ा है। ये देखिए इस तरह से मेरे मुड्ढे भी छट गए और ये मैंने पीछे का पार्ट भी पूरा तैयार कर लिया है। यहाँ पे मैंने पूरे सेवेंटी फाइव फंदे लिए थे। आप अपने हिसाब से फं, फंदे को छोटा या बड़ा सक, कर सक, सकते हैं। तो देखिए अब इस पे मैं इसको जोड़ दूंगी दोनों पार्ट को। ये देखिए एक मुड्ढे से मुड्ढे हम मिलाएंगे दोनों आर्म होल को इस तरह से, और ऊपर से इसके कंधे को हम सिल देंगे और साइड से हम इसके कमर को भी सिल देंगे। और बिल्कुल इसी तरीके से हम दूसरी साइड का अपना हिस्सा भी इस पे सिल देंगे। देखिए इस तरह से इसको भी हम पूरा सिल देंगे। ये मैंने थर्टी सिक्स से लेके फोर्टी के साइज़ का बनाया है। आप अपने हिसाब से फंदे कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने साइज़ के हिसाब से। ये साइज़ थर्टी सिक्स से लेके फोर्टी तक के लिए आ जाएगा। ये देखिए मैंने पूरा कंप्लीट कर लिया है। इस तरह से ऊपर से मैंने सिला। ये देखिए गला मेरा इस तरह से बैठा है और मैंने साइड से भी इसको सिल लिया है। अब हमें इस पर यहाँ पे बॉर्डर बनाना है दोनों साइड, और यहाँ से गले पे बॉर्डर सीधा बनाते हुए पीछे की साइड से भी बनाते हुए लाएंगे और दोनों आर्म होल पे भी हम इसका बॉर्डर बना देंगे। तो चलिए इसका बॉर्डर बनाना मैं आपको बताती हूँ कैसे बनाएंगे। ये जितने भी धागे हमें आर्म होल में दिखाई दे रहे हैं इसको हम अपनी बुनाई में लेते हुए जाएंगे तो ये बुनाई के अंदर आ जाएंगे और बिल्कुल भी दिखाई नहीं देंगे। इस तरह से हम crosiya को डालेंगे और इस तरह से हम जिस कलर से हमें बॉर्डर बनाना है उस कलर को इसमें अटैच कर लेंगे। इसके बाद हम दो चेन बुनेंगे इस तरह से, ठीक है। इसके बाद अगले फंदे में हम तीन डबल crosiya निकालेंगे। सेम एक ही फंदे में तीन डबल crosiya निकालनी है हमको इस तरह से।
ये देखिए मैंने एक ही फंदे में तीन डबल क्रोशिया निकाल ली। अब इसके बाद हमें दो चेन छोड़ देनी है और जो तीसरी चेन है इसके अंदर फिर से हम डबल क्रोशिया निकालेंगे इस तरह से। एक ही फंदे में हम फिर से तीन डबल क्रोशिया निकाल लेंगे इस तरह से। ये देखिए एक और डबल क्रोशिया निकाली मैंने और अब एक और डबल क्रोशिया निकाल ली। सेम एक फंदे में मैंने तीन डबल क्रोशिया निकाल ली। अब यहाँ पे तो हमें चेन दिख रही थी तो हमने दो चेन छोड़ दी। अब जब हमें चेन दिखेंगी नहीं ऊपर की साइड तो हमें अपने अंदाजे से दो चेन के करीब स्पेस छोड़ना है और फिर हमको क्रोशिया को इस तरह से डालना है अंदर स्वेटर में और इस तरह से सेम एक ही चेन में से हमें तीन डबल क्रोशिया निकालनी है। देखिए इस तरह से अपने अंदाजे से आप डालते जाएं, दो दो चेन के करीब आप स्पेस छोड़ते हुए क्रोशिया की बुनाई डालें, इसमें शुरू करें इस तरह से। लगभग दो, ये देखिए इस तरह से दो लाइन के बराबर हम जगह छोड़ते हुए चले जाएंगे इस तरह से। हर दो लाइन के बाद हम इस तरह से एक ही फंदे में तीन डबल क्रोशिया निकाल लेंगे। ये देखिए ये दो और ये तीन। देखिए अब इसके बाद देखिए दो लाइन के करीब मैंने गैप छोड़ा। इस तरह से हम अंदाज़ा लगा के गैप छोड़ सकते हैं। और ये देखिए इस तरह से मैं फिर से एक ही फंदे में तीन डबल क्रोशिया निकाल रही हूँ और सेम इसी तरह से तीन तीन डबल क्रोशिया एक साथ लेते हुए हम इसका बॉर्डर बना लेंगे और इसको पूरा हम यहाँ से यहाँ तक बना लेंगे। और फिर इसको बटन लगाने की पट्टी पे भी बनाएंगे हम और दूसरे आर्म होल पे भी बनाएंगे और गले पे भी बनाते हुए ले जाएंगे। ये देखिए मैंने इसका हर तरफ से पूरा कंप्लीट कर लिया है। ये देखिए आर्म होल पे मैंने बॉर्डर बनाया दोनों साइड, ये देखिए, और ये मैंने फ्रंट पे भी बॉर्डर बनाया, बिल्कुल उसी तरीके से मैंने बॉर्डर बनाया है जैसे आर्म होल पे बनाया था। एक साथ तीन तीन डबल क्रोशिया लेके और मैं सीधा गले तक इसको बनाते हुए लेके वापस आई इस तरह से और फिर मैंने इस पर बटन लगा दिए हैं इस तरह से। अगर आपको मेरा ये स्वेटर अच्छा लग रहा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें। मैं आपको इस तरीके के और भी अच्छे अच्छे स्वेटर बनाना बताती रहूँगी। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye, take care.